चलिए जी, नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर और मैं नवीन पारिक और आज हम बात करेंगे ईएसआईसी के जो आंसर की इसकी। आपने जो ये क्वेश्चन जो आंसर बनाए गए हैं ये थ्री टाइम एआई वेरीफाइड है और उसके बाद हमने अलग अलग जो जो क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम में आए थे, जैसे कुछ रायपुर एम्स में था, कुछ और एम्स के थे, वो सारे आंसर वहीं से भी टैली कर लिए एक बार हमने। तो हंड्रेड परसेंट आपको मैं गारंटी देता हूँ जो आंसर बताए जाएंगे वो एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है, वो एकदम सही है, ठीक है। क्योंकि इसीलिए इतना लेट हुआ क्योंकि हम सारे आंसर्स को वेरीफाई कर रहे थे। मैंने कहा वेरीफाई करके ही बताएं क्योंकि किसी की भावनाओं के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। जो दूसरी बात है कि मैं क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पढ़ूंगा, ना ज़्यादा ऑप्शन के बारे में मैं चर्चा करूँगा, क्योंकि ये सब चीज़ें आपने अलग अलग कोचिंगों से कल रात से आप देखते आ रहे हो। क्वेश्चन आपको पूरा समझ में आ गए होंगे, क्वेश्चन आपके रट भी गए होंगे और सारे ऑप्शन के रैशनल भी आपको आते होंगे। लेकिन हम करेक्ट आंसर की बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था पीरियड ऑफ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस का, जिसमें एक पर्टिकुलर फील्ड के अंदर एक्सपर्ट का पूछा गया था। इसका आंसर जाएगा ए, ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा प्रीसेप्टरशिप। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दूसरा ओवरऑल प्लेन ऑफ रोटेशन का क्वेश्चन था, जिसके अंदर इसका आंसर करेक्ट आंसर जाएगा master rotation plane, master rotation plane बोलते हैं, बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर तीन, ऑब्जेक्टिव स्ट्रक्चर्ड क्लिनिकल एग्जामिनेशन, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एक तीन और चार, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा वन थ्री फोर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, which of the following tools maintain by teacher जो कि स्टूडेंट की परफॉर्मेंस के लिए होते हैं, वो होते हैं anecdotal record, option number B. Question number पाँच की बात करूंगा, distribution of a question based on objective, इसका आंसर जाएगा blueprint B, B blueprint इसका सही आंसर होगा। आप भी मिलाते रहें और मैं नेक्स्ट बाद में बात करेंगे कट ऑफ क्या कुछ है, ठीक है। मैच द कॉलम बहुत ईजी क्वेश्चन था, आंसर जाएगा इसका बी। देखो ट्रस्ट और मिसट्रस्ट होते हैं इन्फेंसी में, ऑटोनॉमी सेम होता है टोडलर में, तो इसका आंसर जो चला जाएगा B. Next question, question number सातवां, ये क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन था, इकतीस वीक ऑफ गेस्टेशन पे, इसका आंसर जाएगा बी, पैलेडो स्पून और ओकेजनल स्पून के साथ में इसको जो फीडिंग देनी है ओरोगैस्ट्रिक और नेजोगैस्ट्रिक, ठीक है, आंसर जाएगा बी। क्वेश्चन बात करें हम फोर्टीन ईयर ओल्ड की, ये मेनिंजाइटिस का केस था, हमें पता है मेनिंजाइटिस में क्या होता है, ग्लूकोज वगैरह कम हो जाते हैं, प्रोटीन और जो न्यूट्रोफिल्स है वो बढ़ जाते हैं, तो इसका आंसर चला जाएगा A, neutrophils and protein content elevated. Understand और नॉट क्लियर, मैच करते रहना साथ ही साथ। ये क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर नाइन, बेबी जो ब्रेस्ट फीडिंग जो टेक्निक थी, तो इसका आंसर जाएगा तुम्हारा करेक्ट, इसका आंसर जाएगा D three four and five, D will be the correct answer, three four and five. Next question की बात करें, सीपीआर से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, सब बच्चों ने मुझे पता है इसका आंसर एट्रोपिन करके आओ, एट्रोपिन इसका आंसर गलत है, इसका आंसर जाएगा एपिनेफ्रिन, क्योंकि थर्टी सेकंड के लिए ही बोला गया था, thirty second positive pressure ventilation on chest compression का, तो इसका आंसर जाएगा एपिनेफ्रिन ए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन था I M N C I का, काफ़ी बच्चे बोल रहे थे सर पानी नहीं पी पा रहा है, पानी निगल नहीं पा रहा है, सीवियर ये तो सॉरी पानी तो निगल रहा है, और सीवियर डिहाइड्रेशन होता तो पानी नहीं पी सकते, बिल्कुल भी प्यास नहीं लगती, ऐसा कुछ नहीं है।
इसका जो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो होगा ये आंसर जाएगा सीवियर डिहाइड्रेशन, अंडरस्टैंड और नॉट, सीवियर डिहाइड्रेशन इसका आंसर जाएगा, क्योंकि तुम एक ही कंसेप्ट को लेकर बैठते हो, स्किन टर्गर को लेके लोगे ही नहीं क्या, है ना, कैपिलरी रिफिल टाइम को तुम कैलकुलेट ही नहीं करोगे। इसका आंसर क्या जाएगा, सीवियर डिहाइड्रेशन। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कंगारू मदर केयर का क्वेश्चन था, इसका आंसर जाएगा C, haemodynamically stable low birth weight mother. Thirteen number question, इसका आंसर जाएगा haematuria, oliguria, oedema, hypertension, answer जाएगा एक्यूट ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन मैं बात करूँ तो ये कैंसर का क्वेश्चन था, बच्चों के अंदर आपको पता ही है acute lymphocytic leukaemia A L L होता है, आंसर जाएगा सी। अडल्ट में होता है सी एल एल क्रॉनिक वाला। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ब्लैडर और वेजाइना के बीच में पूछा गया था, वेसिको वेजाइनल फिस्टुला होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, टेंडन साथ में दिया था मसल के, इसलिए इसका आंसर जाएगा strain, not sprain, answer number A. आप किसी भी टिक के ऊपर बिलीव मत करना, जो मैं आंसर बता रहा हूँ उसके ऊपर बिलीव करना है, क्योंकि मैंने किसी बच्चे का पेपर लिया था, अभी मैं बाहर आया हूँ तो उसके पेपर से जो रूममेट है उसी के पेपर से मैं मिला रहा हूँ, तो इसका आंसर जाएगा ए, ठीक है ना, स्ट्रेन टी आएगा इसमें। नेक्स्ट बात करूँ मैं इसकी, इसका आंसर जाएगा डी, है ना। देखो पाइलोरिक स्टेनोसिस में तो प्रोजेक्टाइल वोमिटिंग होती है, इंटुससेप्शन में क्या होती है, बिलियस वोमिटिंग होती है, पेप्टिक अल्सर में रिकरेंट वोमिटिंग होती है, और अपेंडिसाइटिस में पेन वाला राइट क्वाड्रेंट में, तो आंसर जाएगा डी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ मैं, चेस्ट ट्यूब रिमूवल क्वेश्चन बहुत शानदार क्वेश्चन रहा था, इस सेशन का सबसे शानदार क्वेश्चन यही था। इसका मैंने जो है एक अमेरिका की कोई एक प्रोसीजर बेस्ड वाली बुक है उसमें मैंने देखा है। सबसे पहले उसको एनालिसिस देंगे, ठीक है, सेकंड नंबर पे उसका वलसाल्वा मैन्यूवर करेंगे, फिर उसका जो है टाइट एयर ड्रेसिंग और उसके बाद में chest x-ray. Answer number B सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें, नेफ्रोटिक सिंड्रोम, प्रोटीन ज़्यादा होने की वजह से फोमी यूरिन आएगा, ऑप्शन आंसर नंबर जो है ए ही वो सही रहेगा। Massive proteinuria, hypertension, hyperlipidemia, hypoalbuminemia और foamy urine, clear और नॉट। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आपको पता ही है ये सीलिएक डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चन था, जो कि हमें पता है barley, rye, oat, wheat, ice cream, तो वीट भी बिल्कुल आता है इसमें, तो वीट जो है अवॉइड करते हैं। क्लियर और नॉट, वीट इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं डायबिटिक, जो डायबिटिक टू मेलाइटस में, इसमें डाउन इफेक्ट और सोमोगी दोनों इफेक्ट आते हैं, लेकिन इसका जो according to to four M पे जो हम चेक करते हैं वो है Somogyi effect. Answer number B, इक्कीस का आंसर जाएगा बी। ट्वेंटी टू का आंसर नंबर की बात करें, अगर हम डिसफंक्शन डेवलप्ड यूरेमिया जी एफ आर की बात करें तो लेस देन और equal to fifteen M L per minute इसका आंसर जाएगा ट्वेंटी टू का आंसर जाएगा ए। ट्वेंटी थ्री का आंसर जाएगा A only, stem should be clear and explicit. Twenty three का आंसर जाएगा ओनली ए। ट्वेंटी फोर के आंसर की बात करें तो इसका जो आंसर जाएगा नॉम रेफरेंस यानी कि बी, ट्वेंटी फोर का आंसर जाएगा बी। ट्वेंटी फाइव का आंसर जाएगा एक दो तीन, ऑप्शन नंबर सी। ट्वेंटी फाइव का आंसर जाएगा ऑडियो विजुअल एड्स का एक दो तीन, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन। ट्वेंटी सिक्स की बात करें, ऑप्शन जाएगा इसका answer A, educational philosophers emphasises practical Utility and activity based sir curriculum, इसका आंसर जाएगा ए। ट्वेंटी नाइन की बात करें माइक्रो टीचिंग, इसका आंसर जाएगा developed teaching skills and the competence in the teachers trainees, micro teaching. इसका आंसर की बात करें तो ये साइकोमोटर स्किल डेवलपमेंट में तुम्हें पता है डेमोस्ट्रेशन ही होगा। डेमोस्ट्रेशन इसका आंसर जाएगा ट्वेंटी एट का। क्यों? क्योंकि आपको पता है कैनुला लगाना सीखते हो या फिर तुम कैथेटर लगाना सीखते हो, तो ये चीज़ें जब है डेवलप तभी होगी जब आप खुद काम करोगे, आपको प्रदर्शन करके बताया जाएगा। डेमोस्ट्रेशन का मतलब होता है प्रदर्शन करके बताना। जस्ट क्लियर है। नेक्स्ट बात करें question number twenty seven, statement regarding brainstorming. अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका आंसर जाएगा one and three only, one and three only इसका करेक्ट आंसर जाएगा। मैच करते रहना साथ के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी की बात करें, skill involves paraphrasing client's words and saying what counselling think about the client feeling, इसे कहते हैं रिफ्लेक्टिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें केयर बंडल्स की, इसका आंसर जाएगा B, care bundles increases the possibility of a long term complication of a particular disease. साथ ही साथ इधर ही बात, चलो पहले कर लें। थर्टी टू आंसर की एक्सरसाइज की बात कर रहे थे जिसमें मसल कॉन्ट्रैक्शन अगर moving without moving the joint, इसे कहते हैं आइसोमेट्रिक। ठीक है, डी ऑप्शन है आइसोमेट्रिक। थर्टी सिक्स की बात करें, इसमें ए बी सी डी चारों होंगे, सेल मीडिएटेड भी कम होगी, ह्यूमरल भी कम होगी, सारे के सारे ए बी सी डी, यानी जो डी नंबर ऑप्शन है, डी नंबर ऑप्शन एक दो तीन चार, ये करेक्ट होगा। बात करें थर्टी फाइव की, इसमें रोमबर्ग टेस्ट नहीं करते हैं, आई के अंदर रोमबर्ग टेस्ट नहीं किया जाता है क्योंकि रोमबर्ग टेस्ट जो है वो बैलेंस एंड पोस्चर के अंदर करते हैं, तो रोमबर्ग गलत होगा। वुंड हीलिंग की बात करें, इसमें फाइब्रोब्लास्टिक माइग्रेट टू, ये जो कोलेजन सिंथेसिस का था, इसका आंसर जाएगा सी, प्रोलिफेरेटिव फेज, मैचुरेशन नहीं जाएगा, सी जाएगा प्रोलिफेरेशन फेज। बात करें थर्टी थ्री की, थर्टी थ्री में सर्कुलेटरी से रिलेटेड पूछा गया था, जबकि टिम्पेनाइटिस कोई सर्कुलेटरी से रिलेटेड नहीं है, बाकी सारे सर्कुलेटरी से रिलेटेड हैं, तो टिम्पेनिस जो है वो आंसर इसका चला जाएगा। थर्टी सेवन का जो आंसर है वो जाएगा आपका सी, वन टू और four. Thirty three dry powders inhaler, इसका आंसर जाएगा वन टू और फोर। इतने आपको एक रियलिटी बताया ना, ये पेपर जो है ये एक सौ दो घंटे के अकॉर्डिंग था ही नहीं, इसमें लगभग ढाई से तीन घंटे मिलने चाहिए थे। तीन घंटे के अकॉर्डिंग पेपर था, दो घंटे में करवाया, तो इतना फास्ट फास्ट पढ़ा भाई साहब, दिमाग ही काम नहीं करे कि क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। अब जैसे ये मैच द कॉलम इतना बड़ा क्वेश्चन, ये मैच द कॉलम पढ़ने में, इनका ऑप्शन पढ़ने में और इनके सोचने में दो मिनट जाता है, तो इन क्वेश्चन को करने में दो मिनट वेस्ट होते हैं। और ना करें तो भी समस्या, करें तो भी समस्या, पता नहीं किस किस प्रकार से पेपर हुआ कल वाला। और मुझे लगता है बहुत ही कम कट ऑफ रहेगी, तो हम टेलीग्राम के ऊपर कट ऑफ की चर्चा करेंगे। जो भी बच्चे नए हैं जिन्होंने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, पोल क्रिएट करके हम सब कट ऑफ की बात करेंगे। सबसे पहले आप आंसर मिलाने पे फोकस करें, ठीक है। तो थर्टी एट का आंसर बात करूँ मैं, थर्टी एट का आंसर इस क्वेश्चन में मुझे लगता है शायद बोनस मिल सकता है। इसका आंसर जाएगा one three four two, one three four two. तो ये ऑप्शन इसमें है नहीं, ऑप्शन नहीं है ऐसा, इसलिए इसका शायद बोनस मार्क मिलेगा, ठीक है। वन थ्री फोर टू इसका आंसर जाएगा क्योंकि हमने दो से तीन बार इसको वेरीफाई कर चुके हैं। बेल्स पाल्सी सीधी सी बात है, क्रेनियल नर्व नंबर सात, आंसर जाएगा डी, आंसर जाएगा डी, ठीक है। Which of the following markers begin to rise in six hour, इसका आंसर जाएगा सी के एम बी। फोर्टी का आंसर जाएगा ए सी के एम बी। फोर्टी वन का आंसर जाएगा डस्की ब्लू, क्योंकि सीधी सी बात है यार, इस्चीमिया और साइनोसिस के अंदर जो है ब्लू कलर आता है, इसीलिए डस्की ब्लू आंसर जाएगा, ब्राउन ब्लैक नहीं जाएगा, डस्की ब्लू सी ऑप्शन सही रहेगा। फोर्टी टू फोर्टी टू अगर पेनक्रेटाइटिस की वैल्यू पूछी गई थी, कैल्शियम की वैल्यू कम होती है तो कैल्शियम इसका आंसर सही जाएगा, ठीक है। फोर्टी थ्री थायराइडेक्टोमी, थायराइड सर्जरी की बात कर रहा था क्वेश्चन, तो थायराइड सर्जरी में promoting intake of iodine rich food ये नहीं करते, बाकी सारी रिस्क रहती है, कैल्शियम लेवल कम हो जाता है, बिल्कुल सेमी फाउलर पोजीशन देते हैं और लैरिंग्स कट ना जाए इसके लिए हम ये भी चेक करते हैं एबिलिटी भी, लेकिन डी ऑप्शन नहीं करते, डी आंसर जाएगा। अल्सरेटिव कोलाइटिस की बात करें, ए ऑप्शन जाएगा, diarrhoea passage of mucus and the pus in the stool, rectal bleeding, ठीक है। अरे यार बिल्कुल सही बात, ये क्वेश्चन तो बड़ा ईजी था यार, चलो कोई बात नहीं। Forty eight, in normal range of motion activity क्या कहलाती थी? अडक्शन कहलाती है, है ना, sorry abduction, abduction D option सही रहेगा, अबडक्शन डी। अडक्शन मतलब पास में लाना, ऐड करना, ठीक है। Wound caused by increase sorry injury, इसका आंसर होगा लेसरेशन। देखिए ब्लंट ऑब्जेक्ट की था, ब्लंट ऑब्जेक्ट से आंसर जाएगा लेसरेशन। सीपीआर तो आपको पता ही है तीस रेशियो दो। और पैंतालीस क्वेश्चन जिसका आंसर सब बच्चे कर रहे थे वेस्टिबुलर नर्व सेक्शन, इसका आंसर गलत है भाई। स्टेपेडेक्टोमी इसका आंसर सही जाएगा क्योंकि ये ऑटोस्क्लेरोसिस में करते हैं, मीनियर डिजीज में नहीं करते, तो पैंतालीस का आंसर जाएगा ए। क्लियर है, सारे आंसर दो से चार बार वेरीफाइड है, आप टेंशन मत लो, आराम से बिलीव करो, ठीक है। Breathing patterns indicate rhythm abnormality, Cheyne Stokes breathing, answer जाएगा फोर्टी नाइन का बी। फिफ्टी की बात करें, emergence of risk factor, inhibit of emergence of risk factor, answer जाएगा प्राइमोडियल प्रिवेंशन बी। फिफ्टी वन की बात करें, इसका आंसर ये टेम्परेरी पूछा था, वर्ड वर्ड में चेंज हो जाता है, टेम्परेरी के अंदर ब्यूज लाइन होती है वो वापस ठीक हो जाती है, जबकि जो कोइलोनिकिया है ये क्या होता है कि इसमें जो स्पून शेप नेल हो जाता है आयरन डिफिशियंसी में, तो ये जो परमानेंट रहता है, तो इसीलिए इसका आंसर जाएगा डी, ब्यूज लाइन। इतना कहाँ दिमाग चलता भाई वहाँ पे, है ना। <laughs> नेक्स्ट एडवेंटिशियस की बात करें, इसमें बिल्कुल ध्यान रखना चारों ऑप्शन जाएंगे, एक दो तीन चार, एडवेंटिशियस में चारों ही जाएंगे, वापस कह रहा हूँ मैं चारों जाएंगे, दो नहीं जाएंगे, चारों ही जाएंगे। डी ऑप्शन सही होगा इसका, one two three four. Presence of a micro organism colonisation, इसका आंसर जाएगा सी कोलोनाइजेशन। चौपन नंबर आंसर जाएगा ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट और सॉइल्ड प्लास्टर कास्टर, एक और चार, बी ऑप्शन सही होगा। Sleeping, sleep walking and enuresis, D option N R E M sleep stage four. Pain वाला endorphin, hypoxaemia, three percent sodium chloride, इधर आएगा सात हज़ार, इधर self regulation, thinking skill relates to monitoring correction mistake, self regulation, इधर आएगा कैलस, फुट का क्या आएगा callus, option number D callus, ठीक है। यहाँ पे एंजियोमा, Tumours angioma. Sixty three number question, इसका आंसर होगा B two three four. Question देख लो, ऑपरेटिंग रूम का क्वेश्चन है, आंसर जाएगा टू थ्री फोर। बात करूँ मैं सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन की, immediate after the surgery, cataract वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर जाएगा B one two four. Acute angle glaucoma की बात करूँ, बिल्कुल इसका आंसर ए ही जाएगा भाई साहब, halos around the right light and ocular redness जो है, पैंसठ का आंसर जाएगा ए। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये ए आई स्कैन हुआ नहीं, इसलिए मैंने इसको किया नहीं, तो सिक्सटी सिक्स एक क्वेश्चन छोड़ो यहाँ पे। सिक्सटी सेवन बी सी जी का प्रिवेंट ब्लीडिंग, आंसर सही होगा। Sixty eight answer number B, patient must remain nil per orally at least twelve hour before the investigation, correct होगा। एक्यूट किडनी की बात करें, सोक इसका करेक्ट आंसर होगा सोक, प्री रीनल कोज होगा सोक। सत्तर नंबर की बात करें क्रॉनिक पेन की, तो इसका आंसर होगा multi dimensional questionnaires, answer number A. इकहत्तर नंबर की बात करें, इसका आंसर चला जाएगा तुम्हारा सी एलोप्यूरिनोल, एलोप्यूरिनोल आंसर जाएगा सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन का। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन के दो आंसर बनते हैं, सिस्टमिक ल्यूपस एराइथ्रोमेटस और सिस्टमिक स्क्लेरोसिस, लेकिन जब बात हार्डनिंग की आएगी तो आंसर फिर बी जाएगा, तो B one is priority one, B one को प्रायोरिटी देंगे सिस्टमिक स्क्लेरोसिस की। सेवेंटी थ्री इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी, ठीक है। Seventy seven albumin, seventy six oxytocin, seventy five calcium gluconate, seventy five hyperkalaemia, calcium gluconate से आंसर होगा। Seventy four ischaemic stroke, TPA tissue plasminogen activator का आंसर जाएगा इस्चेमिक स्ट्रोक। बात करें सेवेंटी एट, इसका करेक्ट आंसर होगा वन एंड टू। स्टीटोरिया का क्वेश्चन था एक और दो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं ऊपर से आईक्यू का, आईक्यू का सही आंसर होगा भाई साहब एवरेज, ध्यान रखना सत्तर से सौ एवरेज होता है। कोई ब्राइट नॉर्मल करके आए, गलत आंसर है, ब्राइट नॉर्मल नहीं होगा, ब्राइट मतलब थोड़ा चमकीला अच्छा, नॉर्मल से भी थोड़ा चमकीला नहीं भाई, एवरेज आंसर होगा इसका। एटी टू सिगमंड फ्रूड में कॉन्शियस नहीं है, इड ईगो सुपर ईगो है, ए कॉन्शियस नहीं है। इधर से बात करें एटी थ्री की, तो टू टू पॉजिटिव गोल्स की बात कर रहा था, तो इसका आंसर जाएगा approach approach conflict, answer number D. Seventy nine की बात करें, मोटिवेशन की थ्योरी कौन सी नहीं थी, स्टर्नबर्ग थ्योरी जो कि डी है वो नहीं थी। एटी की बात करें, हाईएस्ट लेवल पूछा गया था, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन हाईएस्ट लेवल पे है, जबकि 84 की बात करें कि फादर जिसमें हायर स्टेटस पे उसे पेट्री अंचल कहते हैं, ध्यान रखिएगा पेट्री अंचल, याद रखिएगा आंसर नंबर ए सही होगा। 85 की बात करूँ, 85 क्वेश्चन के अंदर आंसर जाएगा one two and four, trade industrialisation three four, H R one two three four, ठीक है। एट्टी सिक्स क्वेश्चन, कौन सा एसेंशियल अमाइनो एसिड नहीं है, सिस्टीन अमाइनो एसिड नहीं है, बाकी सारे एसेंशियल है, तो ए दो तीन और पाँच।
ऑप्शन नंबर सी एक दो तीन पाँच है। एटी सेवन नंबर क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर होगा सी दो तीन चार एक। आई से रिलेटेड था कंजक्टाइवल जीरोसिस वाला, उसका आंसर जाएगा C. Eighty eight question, vitamin D, देखो नियासिन तो एंटीऑक्सीडेंट्स है, विटामिन डी जो है कैल्शियम अब्जॉर्प्शन में, फॉस्फोरस बोन फॉर्मेशन में, और vitamin C carbohydrate fat protein के एसेंशियल में, तो आंसर नंबर डी करेक्ट होगा। 89 क्वेश्चन, अमाइलेज, acute pancreatitis में सीरम लेवल अमाइन एंजाइम पूछा गया था, इसका आंसर जाएगा अमाइलेज। मेजर इम्यूनोग्लोबुलिन पता नहीं है तुम क्यों गलत करके आए हो, काफ़ी सारे गलत करके आ गए, इतना छोटा आंसर था। अगर सबसे बड़ी पूछा था तो आईजीएम था, पेंटावेलेंट आईजीएम था, मिलीनियर्स मॉलिक्यूल्स आईजीएम था, जबकि प्राइमरी लेवल पे भी आईजीएम है। आईजीजी जो सबसे हाईएस्ट होती है, मैक्सिमम लेवल पे होती है और सेकेंडरी होती है, तो आईजीजी। नेक्स्ट बात करें एपिडेमियोलॉजिकल ट्रेड कौन सा नहीं है, एजेंट होस्ट इन्वायरमेंट है, डिजीज नहीं है, डी आंसर सही होगा। अगला पूछा गया था एक वैक्सीन का था तो उसमें वो डार्क हो रहा था इसीलिए उसको फेंकनी थी, should not use this vial for vaccination, D option इसका करेक्ट होगा 92 का। बात करें 93 की, बॉडी पर्टुसिस वुफिंग कब करती है, सल्मोनेला टाइफी एंट्रिक फीवर करती है, क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंजेंस आपका फूड पॉइजनिंग करती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा B. Next 94 question, base of the health service pyramid. अरे देखो ज़्यादा गलत हो रहा है ना, कोई चिंता की बात नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, सबके गलत हो रहे हैं, आप अकेले नहीं हो, सबके इतने कितने गलत हो रहे हैं, डोंट वरी। नेक्स्ट चलो भी आप चलते रहो, इसका आंसर होगा population based health care services. 97 blue कुछ नहीं होता है, ग्रीन होता है ना, ब्लू नहीं होता, तो 97 का आंसर चला जाएगा सी। नेक्स्ट बात करें, सब सेंटर पे 1 2 3 होती है, midwife mid community health officer होता है, एएनएम होती है, आशा होती है, आंगनवाड़ी नहीं होती है। बात करें कम्युनिटी बेस्ड, ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का पूछा गया था, इसका आंसर जाएगा मेडिकल ऑफिसर। क्या आंसर जाएगा उसका? मेडिकल ऑफिसर। बताओ, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में 5 लाख रुपए देते हैं, ध्यान रखना। कौन सा प्रिवेंशन है ये? लाइफ स्टाइल चेंजेस प्राइमोडियल। अगला screening of sub group population, selective screening बोलते हैं इसको। ये बताओ नेट रिप्रोडक्टिव रेट नहीं होगी बल्कि क्या होगी? Couple protection rate. AIIMS Raipur में भी आ चुका है क्वेश्चन, इसका आंसर एम्स रायपुर ने कपल प्रोटेक्शन रेट माना था, यही आंसर जाएगा। जॉइंट का क्वेश्चन आया था, जॉइंट के अंदर जाएगा हिंज जॉइंट। पैर पैचेस कहाँ होते हैं? इलियम में। ये वैक्सीन का बड़ा जो है कॉन्ट्राइंडिक्टरी क्वेश्चन था, तो इसका आंसर जाएगा जापानीज एंसेफेलाइटिस। आपको पूछा गया था शुगर केन की वजह से, तो ये बेगोसिस होता है, कौन सा? बेगोसिस, ऑप्शन नंबर डी। 106 का क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर जाएगा इंसिडेंट रिपोर्ट। 107 डिसीजन मेकिंग। 108 लाइकर्ट स्केल। 109 इंडिपेंडेंट। 110 फिनोमिनोलॉजी। 111 ठीक है, फिनोमिनोलॉजी हो गया। 111 क्वेश्चन, इसका मुझे अभी तक करेक्ट आंसर नहीं मिला तो इसको आपको एक छोड़ देना, इसका मुझे अभी तक पता नहीं चला, क्योंकि ये क्या है कि डायग्राम स्कैन होते नहीं है वहाँ पे। अभी गलत आंसर बताने से क्या मतलब, मैं अभी कुछ भी बताता हूँ आपको, इसलिए उसको छोड़ना है। 112 नंबर क्वेश्चन, एम्पेरिकल फेज वाला क्वेश्चन जो था, इसका आंसर जाएगा सी, 3142 जो है सी इसका करेक्ट आंसर होगा। 113 टेस्ट रेटेड रिलायबिलिटी इसका करेक्ट आंसर होगा, टेस्ट रेटेड रिलायबिलिटी। बात करें अबॉर्शन की, इसका आंसर जाएगा ए 3142, अबॉर्शन का आंसर जाएगा 3142 ए। ठीक है, वेजाइन, ये बात करें इस क्वेश्चन जो है बहुत शानदार क्वेश्चन था ये, इसका आंसर बैक्टीरियल वेजाइनोसिस जाएगा। ठीक है, क्लाइमेडिया तो वैसे ही नहीं जा सकता क्योंकि क्लाइमेडिया ट्रेकोमाइटिस तो पैरासाइट है जो कि ग्रीन कलर का सिक्रेशन करता है, जबकि कैंडिडिआसिस से ये क्या करता है, करडी कलर का है। तो बात करें तो इसका आंसर सी जाएगा, बैक्टीरियल वेजाइनोसिस। डेली कैल्शियम रिक्वायरमेंट पूछी थी, इसका आंसर जाएगा बी, 1.0 से 1.5। बात करें मैं, इसका आंसर जाएगा फंक्शनल एंडोमेट्रियम का एंडोमेट्रोसिस, क्लियर है, डी। 118 की बात करें, इसका आंसर जाएगा डी। एंटी एस्ट्रोजेनिक प्रॉपर्टीज का आंसर क्या जाएगा इसका डी। 119 का क्वेश्चन जाएगा, आंसर जाएगा ए। ठीक है, ऑक्सीटोसिन का आंसर है जो वो ए जाएगा। 122 का आंसर जाएगा सी, 122 आंसर सी। 121 आंसर अवोलेशन। 120 आंसर बाइकॉर्नुएट यूट्रस। 123 आंसर एटिपिकल एंटीसाइकोटिक। 124 टेस्ट जजमेंट। 125 डिलीरियम ट्रेमर्स, क्योंकि ये अल्कोहल विड्रॉल में होता है इसलिए डिलीरियम ट्रेमर्स जो इसका आंसर सही जाएगा 125 का। 126 कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। 127 इसका आंसर सीरोटोनिन होगा भाई, ध्यान रखना सीरोटोनिन। ठीक है, 127 आंसर सी सीरोटोनिन। 128 आंसर वैलिडेशन डी। 129 आंसर जाएगा 4 2 3 1 ऑप्शन नंबर बी। 130 आंसर जाएगा कैटाटोनिक बिहेवियर डिप्रेशन में नहीं होता सी। 131, 131 का आंसर जाएगा बी 1 2 और 3। 131 क्वेश्चन क्या वापस देख लो, ये रहा मिल्यूज थेरेपी वाला, इसका आंसर जाएगा 1 2 3। 132 इसका क्वेश्चन आएगा, आंसर आएगा B 1 nurse for every 6 bed. 133 answer जाएगा शॉर्ट टर्म डिप्लॉयमेंट। 134 आंसर जाएगा एस डी एक्स एनालिसिस। 135 मेजर पेनल्टीज में कौन सा नहीं है, ट्रांसफर नहीं है। 136 इसका आंसर जाएगा तुम्हारा ए 4 3 2 1। 137 आंसर जाएगा granulosa cell tumour of the ovary. 137 question जाएगा, आंसर जाएगा इसका अराउंड द ब्रेन. एक सौ उनचालीस थर्टी से सिक्सटी ब्रीथ पर मिनट। एक सौ चालीस मेटाबॉलिक एसिडोसिस।
एक सौ इकतालीस इसका आंसर जाएगा accept the artificial nipple but refuse to mother nipple. एक सौ बयालीस पोस्ट कोइटल ब्लीडिंग। एक सौ तैंतालीस स्पाल्डिंग साइन। एक सौ छियालीस ब्राउन राइस। एक सौ पैंतालीस वन सिक्सटीन पॉइंट सेवन पर हज़ार पर ईयर। एक सौ चौवालीस उनतीस पॉइंट वन, बी ऑप्शन उनतीस पॉइंट वन करेक्ट आंसर है। एक सौ सैंतालीस सीवियर एक्यूट माल न्यूट्रिशन। एक सौ अड़तालीस disability adjust life year D. एक सौ उनचास अट्ठाईस डे ऑफ लाइफ और वन फिफ्टी आंसर जाएगा बी, प्रीमा क्वीन जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, प्रीमा क्वीन। तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन है, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहा हूँ, एज इट इज यही आंसर वहाँ पे माने जाएंगे, ठीक है। इतना विश्वास मुझे पक्का है क्योंकि तीन तीन बार एआई जांच कर ली, सब जगह से मैच कर ली, उसके बाद हमने आपको आंसर बताए हैं, डेफिनेटली यही आंसर होंगे। दूसरी चीज़, जिन बच्चों ने अभी तक telegram channel ज्वाइन नहीं किया वहाँ पे ज्वाइन कर लेना। अभी थोड़ी देर बाद हम पोल क्रिएट करेंगे, तो पोल में अंदर आप सभी अपने जो है कितने कितने नंबर आ रहे हैं सारे बताना, और बहुत ज़्यादा कम कट ऑफ होगी, इसके अकॉर्डिंग फिर हम कट ऑफ डिसाइड कर लेंगे, ठीक है भाई। Thank you, have a nice day.